लोगडाउन के दोरान देश में लोगों को अनाज मुहया कराना सबसे बड़ी चुनाउती बन कर सामने आई थी सरकार ने खाच सुरक्षा कानून के तहट आने वाले 81 करोड लोगों को उनके कोटे के सस्ते अनाज के अलावा तीन महीने तक मुफ्त 5 किलो अनाज और 1 किलो दाल देने का फैसला लिया था बता दे की स्वर्गिय रामविलास पास्वान के सपनों को साकार करने के लिए प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी ने राश्ट्रे खाच सुरक्षा अधिनियम की तहट देश के 81 करोड से अधिक लाभारतियों को मुफ्त अनाज देनी की अवधी को बढ़ा कर दसंबर 2023 कर और इसको लेकर लोगजन शक्ति पार्टी रामविलास के राश्ट्री अध्यक्ष चिराग पास्वान ने प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी का आभार भी वेक्त किया है चिराग पास्वान ने लिखा है कि पापा जी ने ततकालिन उपभूगता मामले खाद और सार्वज सुरक्ष आधिनियम के तहर्ट देश के 81 करोड से अधिक लाभारतियों को मुफ्त अनाज देने का निर्ना लिया था देश के यससवी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षिता में केंद्रीय कैबिनेट ने मुफ्त राशन की अवधी को बढ़ा कर दसंबर 2023 तक कर लियान पैकेज की घोशना की गई थी जिसर जमीन पर उतारने का जिम्मा उपभोगता मामले हाथ और सारवचनी कवित्रन मंत्राले को मिला था आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स वित आल मौडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशिया ना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स वित आल मौडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशिया ना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स वित आल मौडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशिया ना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर